हेलो फ्रेंड्स, मैं राशिद अली एक बार फिर आपका आपके अपने चैनल Polytechnic Classes में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा आपको पता है कि हम Electrical Engineering कवर कर रहे हैं। अगर बात करें हम तो जो ये सब्जेक्ट है वो Polytechnic 2nd semester का कॉमन सब्जेक्ट है, सारे बच्चे इसको पढ़ते हैं। फ्रेंड्स, अगर बात करें Mechanical प्रोडक्शन, Mechanical ऑटोमोबाइल, तो वो बच्चे इसको General Engineering के नाम से पढ़ते हैं। अगर बात करें Civil Engineering, तो Civil Engineering के जो स्टूडेंट्स हैं वो इसको बी एम डबल ई के नाम से पढ़ते हैं। बात करें Electrical Engineering, तो Electrical Engineering के जो छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो बी डबल ई के नाम से इसको पढ़ते हैं। फ्रेंड्स, अगर बात करें CS&IT की, तो जो सी एस कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उसके जो छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो बी ट्रिपल ई या डबल ई के नाम से इसको पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी फ्रेंड इन Branches से रिलेटेड है तो प्लीज़ उसको शेयर कर दीजिएगा इस सेशन को, जिससे क्या हो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ें और इस सेशन का फ़ायदा उठा पाएँ। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि अगर आप हमारे इस लेक्चर का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा। telegram group का जो लिंक है वो हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा।
मज़ा भी आया होगा इसको समझने में।
तो फ्रेंड्स, अगर बात करें उसके बाद क्या किया उन्होंने, बहुत सारे प्रयोग किए। जैसे इससे पहले एक जगह लिखा हुआ था कि अनेक प्रयोग किए, तो अनेक प्रयोग किए, उसके बाद उन्होंने अपने अपने नियम दिए। तो फैराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के नियम, तो उन्होंने दो नियम दिए, पहला नियम और दूसरा नियम। पहला नियम था फैराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का प्रथम नियम और द्वितीय नियम। तो अगर हम बात करें फैराडे के प्रथम नियम की बात करें फ्रेंड्स, तो फैराडे का प्रथम नियम क्या कहेगा, जब किसी परिपथ में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो परिपथ में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। यदि परिपथ एक बंद परिपथ हो है तो उसमें एक धारा प्रवाहित होती है जिसे प्रेरित धारा कहते हैं। यह धारा केवल तभी तक बहती है जब तक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। जी हाँ, अब अभी मैंने आपको बताया कि जब तक आपके मैग्नेटिक फील्ड में परिवर्तन होगा तब तक वहाँ पर इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। जब इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा तो वहाँ पर प्रेरित धारा होगी या फिर इंड्यूस्ड करंट होगी। ठीक है, तो ये पहला नियम उन्होंने बताया कि जब तक आप परिवर्तन करते रहोगे चुंबकीय फ्लक्स में या फिर चुंबकीय फ्लक्स की रेखा जो number of magnetic field lines है उन, उनमें परिवर्तन करते रहोगे तभी तक वहाँ पर ईएमएफ उत्पन्न होगा, साथ के साथ वहाँ पर करंट भी इंड्यूस होगी। ये पहला नियम था। अगर सेकंड नियम की बात करें तो सेकंड नियम में फैराडे ने कहा कि एक सेकंड, विद्युत वाहक बल फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है। जी हाँ, सेकंड की बात कहें फ्रेंड्स तो सेकंड में उन्होंने कहा फैराडे ने कि जो आपका विद्युत वाहक बल है वो फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर है। अगर हम इसका एक्सपेरिमेंट एक्सप्लेनेशन देखें तो देख लीजिए कि अभी इसका निष्कर्ष निकालेंगे कि जो ऋणात्मक कहा गया है उसका क्या मीनिंग है। अभी लास्ट जब हम ड्राइव करके बताएंगे तब उसको बता पाएंगे। तो ये आपका एक्सप्लेनेशन हो गया। आपने क्या माना, यदि टी वन समय में फ्लक्स फाई वन, फाई इसको लिखिएगा फ्रेंड्स, ऐसे लिखिएगा फाई, ठीक है, और इसको लिखिएगा फाइव टू यहाँ पर, ठीक है, फाइव टू आप लिख रहे हैं ना, I think आप लिखते ही होंगे, तो आप इसको सही से करेक्ट करके लिखिएगा। यदि टी वन समय में फ्लक्स फाइव वन तथा टी टू समय में फ्लक्स फाइव टू है, कुंडली में फेरों की संख्या एन है, तो अब अभी सेकंड नियम जो था उसमें कहा गया कि जो उनका विद्युत वाहक बल है वो फ्लक्स परिवर्तन की दर ऋणात्मक दर के बराबर है। तो पहली चीज़ तो फ्लक्स में परिवर्तन की दर निकाल लो। फ्लक्स परिवर्तन की दर की बात करें तो फ्लक्स परिवर्तन अपॉन समय परिवर्तन। अब फ्लक्स में परिवर्तन कैसे होगा, अगर डेल्टा फाई की वैल्यू की बात करें तो phi two minus phi one होगा, मतलब ज़्यादा में से कम वाला घटाएंगे फ्रेंड्स तभी तो आपका होगा ये, ठीक है। तो जब यहाँ पर आप ज़्यादा में से कम वाला घटाओगे तो एक बार देख लीजिए आपने क्या किया, जो आपके फाई की वैल्यू थी, जो फ्लक्स परिवर्तन की बात कही गई है, तो फ्लक्स परिवर्तन है आपका ज़्यादा में से कम वाला, चाहे one phi one minus phi two कर लो या phi two minus phi one भी कर सकते हो। उसके बाद अगर समय परिवर्तन की बात करें तो T two minus T one हो गया। अब ये हो गया आपका। अगर फाई की, अगर यहीं से हम मात्रक की बात करें तो मात्रक होगा आपका वेबर और अपॉन में सेकंड होगा या फेरेड। फ्लक्स का क्या होता है, वेबर, वोल्ट नहीं होगा, वेबर, ठीक है, या वेबर, ठीक है। तो वेबर प्रति सेकंड हो गया। फ्लक्स में परिवर्तन की दर को आपने क्या कहा, ईएमएफ कहा। एक सेकंड, वेबर प्रति सेकंड मान लो या वोल्ट मान लो, एक सेकंड मैं इसको रफ करूँ पहले, ठीक है। वेबर प्रति सेकंड हो गया या वोल्ट, यही क्या है फ्रेंड्स, जो फ्लक्स परिवर्तन की दर है वो ही हमारा ईएमएफ है। ईएमएफ बराबर इतना हो गया, ठीक। फैराडे के द्वितीय कुंडली द्वितीय नियम द्वारा कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल क्या होगा, E directly proportional to the number of turn, जो uh, आपके बल, uh, बलों की संख्या है कुंडली के, वो हो गया। और आपका ये क्या हो गया, ये आपका हो गया फ्लक्स परिवर्तन, ये हो गया समय में परिवर्तन। इस प्रकार अगर हम जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है उसको हटाएंगे, प्रोपोर्शनल का सिंबल हटाएंगे तो वहाँ पर एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आ जाएगा जिसको हमने के से लिख दिया और के का मान हमेशा वन होता है, ठीक है। तो अगर हम इसको फाइनलाइजेशन करेंगे फ्रेंड तो हमारे पास इतना आ जाएगा, क्योंकि आपको ये पता है ये किसका मान होता है, ये डी फाई या डेल्टा फाई की वैल्यू होती है। तो हमारे पास आ गया equal to minus N D phi by D T volt, ठीक है। नेक्स्ट की बात करें, यहाँ पर लिखा हुआ है जहाँ ऋणात्मक चिन्ह लेंज के नियम को प्रदर्शित करता है। अब लेंज का नियम एक नया कॉन्सेप्ट निकल कर आ गया। देख, देख रहे हैं फ्रेंड्स आपकी जो कॉन्सेप्ट है वो एक दूसरे से इतने ज़्यादा इंटरलिंक है कि हर एक के बाद एक रिलेटेड है। तो अगर आपने हमारे पहले वाले लेक्चर नहीं देखे तो उनको देख लीजिएगा, जिससे आप अच्छा स्कोर कर पाएँ एग्जाम में। फ्रेंड्स Electrical के अलावा हमारे चैनल पर Mechanical, सिविल की भी ब्रांचेस चल रही हैं, तो आपका कोई साथी Polytechnic के किसी भी सेमेस्टर किसी भी ब्रांच में तो उसके साथ इसको शेयर कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर बात करें लेंज का नियम, तो लेंज का नियम क्या है, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण को प्रदर्शित करता है। इसके अनुसार किसी परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा सदैव इस प्रकार होती है कि वह उस कारक का विरोध करती है जिसके कारण वह उत्पन्न होती है, ठीक है। तो ये था लेंज का नियम, I think ये पढ़ चुके होंगे आप टेंथ में। उसके अगर उसके बाद अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण द्वारा विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, तो कैसे ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है इसको भी एक बार देखते हैं फ्रेंड्स। अगर हम ईएमएफ की बात करें तो ईएमएफ कैसे इंड्यूस होगा उसको देखते हैं एक बार।
किसी चालक में विद्युत चुंबकीय प्रेरण के द्वारा उत्पन्न होने वाले विद्युत वाहक बल को प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। बिल्कुल सही बात है, जो भी आपके चुंबक के कारण प्रेरित हो रहा है विद्युत वाहक बल उसको विद्युत वाहक बल बोल रहे हैं, ठीक है। और इस प्रक-, इस प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण चालक में प्रवा-, प्रवाहित होने वाली प्रेरित धारा को आप क्या बोलोगे, प्रेरित विद्युत धारा कहोगे, ठीक है। तो ये I think ये तो पहले ही क्लियर हो गए होंगे आपको। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, किसी चालक में प्रेरित विद्युत वाहक बल दो प्रकार से उत्पन्न हो सकता है। जी हाँ, पहला, पहली क्या है, तो पहला पॉइंट, पहला है आपका गतिज, गतिज प्रेरित विद्युत वाहक बल मतलब डायनामिक इंड्यूस्ड ईएमएफ। गतिज का मतलब कोई चीज़ रोटेशन में हो, जैसे मोटर हो गई, जैसे अल्टरनेटर हो गया, जनरेटर हो गया, ठीक है। अगर स्थैतिक की बात करें, स्थैतिक प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो ये होगा स्टैटिक इंड्यूस्ड ईएमएफ, जो स्टेशनरी वस्तु हो या जो भी हमारी डिवाइस है, अप्लायंस है, वो स्टेशनरी हो। अगर हम स्थैतिक की बात करें तो स्थैतिक दो प्रकार से होगा, तो स्टैटिक पहला होगा सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ और सेकंड होगा इसी का आपका म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो पहले हम देखते हैं गतिज का। फ्रेंड्स अगर बात करें तो आप देख लीजिए इंड्यूस्ड ईएमएफ दो प्रकार से उत्पन्न होगा, डायनामिक इंड्यूस्ड ईएमएफ और स्टैटिक इंड्यूस्ड ईएमएफ। स्टैटिक में होगा आपका सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ और सेकंड होगा आपका म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है। अगर बात करें हम डायनामिक की, तो डायनामिक में क्या होगा फ्रेंड्स, डायनामिक में होगा कोई चीज़ रोटेशन में हो, जैसे अगर हम बात करें इंडक्शन मोटर की, या फिर अगर बात करें हम जो हमारा जनरेटर है उसकी, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर जो रोटर है वो रोटेट कर रहा है, घूम रहा है, तो जो वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड या फिर जो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, तो उस प्रकार के ईएमएफ को आप बोलोगे डायनामिक इंड्यूस्ड ईएमएफ। जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें फैराडे के प्रेरण के नियम के अनुसार जब किसी चालक को चुंबकीय क्षेत्र में ले जाते हैं तब उसके द्वारा चुंबकीय फ्लक्स का छेदन, छेदन मैंने आपको बताया था ना, लिंकेज, ठीक है, लिंकेज होता है, तब उसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है या प्रेरित होता है, हो जाता है। इस प्रकार के प्रेरित विद्युत वाहक बल को गतिज प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। मीन्स अगर आप किसी भी, जैसे यहाँ पर आपको बता दिया कि आपका जो ईएमएफ है अगर वो प्रेरित हो रहा है, मीन्स अगर आपका, आप जो ईएमएफ जहाँ पर इंड्यूस हो रहा है तो वो प्रोसेस ऐसी हो कि जो आपकी मोटर है वो रोटेट करे या अल्टरनेटर है वो रोटेट कर रहा है, तो इस प्रकार जो उत्पन्न हो रहा है उसको आपने बोल दिया डायनेमिक इंड्यूस्ड ईएमएफ। अगर हम फिगर के माध्यम से समझे तो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, फिगर में देख लीजिएगा। अगर हम फिगर की बात करें तो फिगर में देखिएगा चार पोजीशन है। अब पहली पोजीशन ये है हमारा नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल। ऑप्शन ए में देखें हम, मीन्स जो हमारा पोजीशन ए है, पोजीशन ए में अगर हम बात कहें तो पोजीशन ए में है फ्रेंड्स कि जो हमारी अंदर रोटर है, ये रोटर है हमारा और ये है हमारा मैग्नेट, ठीक है। मैग्नेट ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, दोनों के बीच में हमने क्या किया, एक रोटर को प्लेस कर दिया। अब इस पर क्या होगा, इस पर आपको पता है कि नॉर्थ टू साउथ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है वो उत्पन्न होंगी, निकलेंगी यहाँ से। तो नॉर्थ टू साउथ जब किरणें निकलेंगी, जो वेव्स हैं वो निकलेंगी, मैग्नेटिक फील्ड निकलेगा, तो होगा क्या कि जो इसके मार्ग में उसके बीच में जो रोटर है उसको क्या करेंगे, ये उसको भी प्रेरित करती हुई जाएंगे, मतलब उसको भी बेध बेधती जाएंगी, लिंक करती हुई जाएंगी। तो क्या होगा, यहाँ पर जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स इससे पार होंगी इस रोटर से, उतना ज़्यादा यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा और मैग्नेटिक फील्ड के साथ साथ यहाँ पर जो फोर्स है वो भी लगना शुरू होगा, जिस कारण क्या होगा, ये इनिशिएट होगी चलने के लिए, इस डायरेक्शन में ये क्या करेगी, रोटेट होना शुरू हो जाएगी। सेकंड पर आते हैं, सेकंड में क्या हुआ, जब ये यहाँ पर आ गई फ्रेंड्स, तो अब ये परपेंडिकुलर हो गई इसके। तो अब इस दिशा की अगर बात करें फ्रेंड्स, तो यहाँ पर अब ज़्यादा नंबर ऑफ लाइंस जो फील्ड लाइंस है वो कवर हो रही हैं, जबकि अगर हम इस वाले की बात करें, इस रीजन की यहाँ पर, तो यहाँ इतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस या फिर इतने फ्लक्स लिंकेज इसमें नहीं हो रहा था रोटर में, यहाँ पर फ्लक्स लिंकेज बढ़ गया। तो अगर इंड्यूस्ड ईएमएफ की बात करें तो यहाँ पर बहुत कम, इसमें बहुत कम होगा आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ और इसमें मैक्सिमम होगा, ठीक। अगर हम सेकंड पोजीशन की बात करें फ्रेंड्स, तो सेकंड पोजीशन है आपकी, अब थोड़ा सा आगे मूव हो जाएगा ये, ठीक है, आगे मूव हुआ ये, तो इसमें क्या होगा, इसमें भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होंगी, लिंकेज करेंगी। पर अगर हम पहली पोजीशन से कहें तो पहले वाली से ज़्यादा यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको पास करके निकलेंगी या फ्लक्स निकलेगा, और अगर इसकी तुलना करें तो यहाँ पर बी वाले से कम यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर जो आपका ईएमएफ है वो कुछ कम अमाउंट में उत्पन्न होगा। अगर इस वाली पोजीशन की बात करें फ्रेंड्स, तो इसको थोड़ा सा करेक्ट करिएगा, इसकी जो डायरेक्शन है वो ऐसी होगी, ठीक है, इसको थोड़ा सा सही करिएगा फ्रेंड्स। तो अब इस वाली पोजीशन की बात करें तो इसमें भी क्या होगा, इस वाले के इक्वल ही यहाँ पर भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको पास करेंगे या फ्लक्स पास करेगा, तो इस वाले में और इस वाले में इक्वल जो फ्लक्स है वो बनेगा, फ्लक्स कट करेगा रोटर को, जब इक्वल करेगा तो इक्वल ईएमएफ भी यहाँ पर बनेगा। और इस वाले केसेस की बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम जो फ्लक्स है वो इसको लिंक करेगा, ठीक है। इसमें आपका लगभग लगभग नियर अबाउट जीरो के अप्रॉक्स यहाँ पर जो ईएमएफ वो इंड्यूस होगा या बहुत माइन्यूट सी वैल्यू का ईएमएफ इंड्यूस होने वाला है। अगर हम इसी के बात करें तो जैसा आपको पता है कि गतिज का जो प्रेरित विद्युत भाग बल है वो किस नियम को फॉलो करेगा, तो वो इस नियम के अनुसार उत्पन्न होगा कि E equal to V L B sine theta. तो अगर B की बात करें, B क्या है आपका चुंबकीय फ्लक्स घनत्व है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है। तो अगर हम L की बात करें, L क्या है, चालक तार की लंबाई है, V क्या है आपका वेलोसिटी है, वेग है, और साइन थीटा क्या है, थीटा जो है वो एंगल जो आपका रोटेशन है, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका एक पॉइंट से दूरी है जहाँ से वो रोटेट कर रहा है, ठीक है, एंगल है, दूरी नहीं एंगल है, ठीक है। अगर हम स्थैतिक की बात करें, स्टेशनरी की बात करें, तो स्टैटिक में होगा जो कुंडली स्थैतिक है, जैसे ट्रांसफार्मर। अगर ट्रांसफार्मर की बात करें तो, तो ट्रांसफार्मर क्या है, हमारी स्टैटिक डिवाइस है जो क्या कर रही है, जो ईएमएफ है उसको इंड्यूस कर रही है। अब करेगी कैसे तो देख लीजिए। अगर हम बात करें इस वाले की, तो यहाँ पर देखिए स्थैतिक प्रेरित विद्युत वाहक बल स्थित कुंडली मैग्नेटिक कॉइल तथा कुंडली की स्थिति में परिवर्तनीय फ्लक्स के कारण उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल को स्टैटिक विद्युत वाहक बल कहते हैं। उदाहरण के लिए ट्रांसफार्मर में प्रेरित विद्युत वाहक बल। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जो ट्रांसफार्मर होता है वो किसी भी प्रकार से रोटेट नहीं करता। तो इस लाइन में यही लिखा गया है कि अगर स्टेशनरी कॉइल्स है तो वहाँ पर अगर जो आपका मैग्नेटिक फील्ड में परिवर्तन हो रहा है उसके कारण अगर उत्पन्न हो रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, आपका स्टैटिक इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, जिसको हमने बोल दिया स्थैतिक प्रेरित विद्युत वाहक बल। ठीक है, अगर हम इसकी डेफिनेशन पर आएँ या फिर इसके अगर डेरिवेशन पर आएँ तो डेरिवेशन ये था हमारा जो लेंज लॉ है उसी का ये डेरिवेशन था। ठीक है, आई थिंक ये आप कर चुके हो। अगर हम बात करें जो ट्रांसफार्मर है, एक बार इस पर आते हैं ट्रांसफार्मर पर, एक सेकेंड एक सेकेंड फ्रेंड्स, तो आई थिंक ये ट्रांसफार्मर पूरा नहीं है, मैं एक बार बना दूं इसको पूरा। फ्रेंड्स ये है इसका ट्रांसफार्मर। ठीक है, एक बार मैं एक बार मैं थोड़ा सा सही से बनाता हूँ। फ्रेंड्स आप ऐसे ही बनाइएगा जैसे मैं बना रहा हूँ। यह है कॉइल, ये ट्रांसफार्मर की कोर हो गई फ्रेंड्स, ये इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग है और ये इसकी प्राइमरी वाइंडिंग है। ठीक है, ये प्राइमरी वाइंडिंग हो गई, ये सेकेंडरी वाइंडिंग हो गई। ठीक है, पी पी डब्ल्यू एस डब्ल्यू। ठीक है, तो अगर हम प्राइमरी वाइंडिंग की बात करें तो प्राइमरी वाइंडिंग में क्या किया आपने, यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस किया। ठीक है, अब इसमें किसी भी प्रकार से चल नहीं रहा है फ्रेंड्स। अब होगा क्या कि जब यहाँ पर आप विद्युत धारा प्रवाहित करोगे तो इसमें क्या होगा, फ्लक्स बनेगा। अब फ्लक्स क्या करेगा, फ्लक्स मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, जिसके कारण फ्लक्स यहाँ पर लिंकेज करना शुरू करेगा, निकलेगा फ्लक्स और इसमें सेटअप हो जाएगा। अब इसमें जब सेटअप होगा तो फ्लक्स क्या करेगा, इस वाली को लिंक करेगा। जब इस वाली सेकेंडरी को लिंक करेगा तो यहाँ भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड बनना शुरू होगा। मैग्नेटिक फील्ड बनेगा तो यहाँ पर ईएमएफ बनेगा, ईएमएफ बनेगा तो यहाँ पर करंट इंड्यूस होना शुरू हो जाएगी फ्रेंड्स। तो इस प्रकार के जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है इसको हमने बोल दिया स्टैटिक इंड्यूस्ड ईएमएफ, क्योंकि यहाँ पर किसी भी प्रकार का रोटेटिंग पार्ट्स नहीं है। आपको पता है ट्रांसफार्मर आपने अपने घरों के पास लगा हुआ देखा होगा, तो उसमें आपने देखा होगा कि किसी भी प्रकार का वहाँ पर रोटेटिंग एलिमेंट नहीं होता है। ठीक है, घूमने वाली कोई वस्तु उसमें नहीं लगी होती है। अगर हम बात करें नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट है आपका म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ। ठीक है, इसके अंतर्गत दो आते हैं फ्रेंड्स। पहला क्या होगा, म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ, सेकंड होगा सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ। अब म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ को जानने से पहले आपको पहले सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ जानना बहुत जरूरी है। तो हम क्या कर रहे हैं, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ को जानते हैं। सेल्फ का मतलब क्या था फ्रेंड्स, जो मैंने अभी यहाँ पर ड्रॉ किया है चित्र, ये वाला, तो ये ये चित्र आगे है फ्रेंड्स, ये है देखिए, ये है। ठीक है, तो आप अगर लिखें तो आप पहले सेल्फ ही लिखेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो सेल्फ अगर इंड्यूस ईएमएफ की बात करें तो मैं आपको बता दूं, जैसे ऊपर हमारा ये जो है वो ट्रांसफार्मर है। अब आपने क्या किया, ट्रांसफार्मर की जो वाइंडिंग है फ्रेंड्स उसमें आपने यहाँ पर प्राइमरी में आपने यहाँ से सप्लाई दिया। जब आप यहाँ से सप्लाई दोगे तो इसमें करंट फ्लो होगा। जब करंट फ्लो होगा, मैंने बताया कि अगर करंट कैरिंग कंडक्टर है, मतलब कोई चालक तार है, तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। मैग्नेटिक फील्ड बनेगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पर ईएम इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा और प्रेरित धारा भी होगी इस वाली वाइंडिंग में। ठीक है, तो इस वाली वाइंडिंग में जो इंड्यूस्ड ईएमएफ हो रहा है उसको हम बोलेंगे सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ। क्यों? क्योंकि जो सोर्स स्रोत है ना, वोल्टेज स्रोत या फिर सप्लाई सोर्स है, वो प्राइमरी वाइंडिंग में डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो वो सेल्फ हो रहा है, मतलब खुद हो रहा है। अब इसको किसी ने प्रेरित नहीं किया है। अगर हम म्यूचुअल की बात करें तो म्यूचुअल का मतलब है अन्योन्य प्रेरण, किसी किसी दूसरे की मदद से प्रेरित हो। अन्योन्य प्रेरण का मतलब किसी अन्योन अन्योन मतलब दूसरी वाइंडिंग से फ्लो हो या फिर कोई दूसरे सोर्स से फ्लो हो। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर mutual induce self induce EMF हुआ। आपको पता है कि यहाँ पर जो फ्लक्स है वो लिंकेज होना शुरू हो गया। अब वही फ्लक्स यहाँ से निकलेगा, सेकेंडरी को लिंक करेगा फ्रेंड्स। जैसे ही सेकेंडरी को लिंक करेगा फ्रेंड्स, तुरंत क्या होगा, सेकेंडरी में भी मैग्नेटिक फील्ड बनेगा और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी। पहले इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, फिर मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। मैग्नेटिक फील्ड के साथ साथ यहाँ पर जो फ्लक्स है वो निकलना शुरू होगा। जैसे ही फ्लक्स इसको अपनी ही वाइंडिंग को लिंक करेगा, तुरंत यहाँ भी एक ईएमएफ बनना शुरू हो जाएगा और एक धारा जो है वो यहाँ पर इंड्यूस होना शुरू हो जाएगी। तो इस प्रकार के जो ईएमएफ है या फिर इस प्रकार का जो कॉन्सेप्ट है उसको हमने बोल दिया म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ। ठीक है, तो I think self के अगर डेफिनेशन की बात करें तो पहले आप सेल्फ ही लिखिएगा, मैं नीचे डेफिनेशन आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ फ्रेंड्स, तो देखिएगा। जब किसी कुंडली में प्रवाहित मुख्य धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो कुंडली में मुख्य धारा के अतिरिक्त एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। मतलब जिस इसमें ये कहा जा रहा है कि जिस मुख्य वाइंडिंग में, जिसमें मुख्य का मतलब जिसमें आप सप्लाई दे रहे हो उसी में प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही है, ठीक है, उसको आपने सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ बोल दिया, ठीक है, या फिर सेल्फ इंड्यूस्ड करंट या सेल्फ इंड्यूस्ड करंट या सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ बोल दिया। अगर हम बात करें म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ की, अगर हम एक सेकंड, एक पॉइंट और बचा फ्रेंड्स इसका ये है। अगर हम सेल्फ की बात करें तो सेल्फ में और क्या, सेकंड पॉइंट ये है, इस प्रेरित धारा की दिशा सदैव इस प्रकार होती है कि वह मुख्य धारा में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है। इस घटना को स्वप्रेरक प्रेरण कहते हैं। स्वप्रेरण किसको कहेंगे फ्रेंड्स, जो आपकी धारा उत्पन्न हो रही है, मुख्य वाइंडिंग का मतलब प्राइमरी वाइंडिंग में जिसके द्वारा, जिसमें आपने विद्युत धारा प्रवाहित कराई थी, तो वो उसी का अपोज करेगी जिसके द्वारा वह उत्पन्न हो रही है, और इस घटना को हमने बोल दिया स्वप्रेरण। ठीक है, अगर स्वप्रेरण की बात करें तो स्वप्रेरण मैं इंग्लिश में भी लेकर आया हूँ फ्रेंड्स, ये है आपका इंग्लिश में भी, तो आप इंग्लिश में भी इसको देखिएगा, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ इंग्लिश वाले बच्चे इसको लिख लेंगे। ये है जैसे यहाँ पर है फ्रेंड्स, इसमें किसी दूसरे प्रकार की कोई भी वाइंडिंग नहीं है, इसमें आपने विद्युत धारा प्रवाहित कराई तो यहीं पर क्या होगा, इसी में इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। तो इस प्रकार के इंड्यूस्ड ईएमएफ को बोलेंगे सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ। ये 1999 में आ चुका है बीटी यूपी बोर्ड में, बीटी यूपी में, तो इसको अच्छे से करिएगा फ्रेंड्स। ये है क्या, इसको एक बार देख लेते हैं हम। ये डेरिवेशन है फ्रेंड्स। मान लीजिए हमारा सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ है, उसको कैसे निकालेंगे, तो आपने क्या माना, जो फ्लक्स परिवर्तन की दर है उसको आपने मान लिया माइनस लिख दिया, क्योंकि माइनस क्यों लिखा, क्योंकि जो उत्पन्न हो रहा है तो वो उसका विद्युत भाग बल अपने ही कारक का विरोध कर रहा है। तो यहाँ पर फ्लक्स परिवर्तन की दर हो गई इंटू एन हो गया ये, और ये क्या है आपका विद्युत भाग बल है, जिस कारण इसका मात्रक जो है वो वोल्ट हो गया। ठीक है, कुंडली में उत्पन्न फ्लक्स, फ्लक्स को आपने फाइव बोल दिया इंटू आई। ठीक है, अगर फ्लक्स की बात करोगे तो <clears throat> एक एम्पियर द्वारा उत्पन्न फ्लक्स इंटू आई धारा, ठीक है। जब आई आई क्या है, जबकि कुंडली में धारा प्रवाहित एम्पियर में है, ठीक है, धारा का मान किसमें, एम्पियर में हो रहा है, ठीक है। अब फ्लक्स परिवर्तन की दर निकालते हैं यहाँ से, तो एक एम्पियर द्वारा उत्पन्न फ्लक्स इंटू धारा में परिवर्तन की दर, तो अब एक एम्पियर की क्या है, विद्युत वाहक बल आपको पता है, स्वयं प्रेरक को आपने ई से बता दिया, और ई से आपने बताया यहाँ पर जो है ये माइनस परिवर्तन, फ्लक्स परिवर्तन की दर, फ्लक्स परिवर्तन की दर को आपने यहाँ से लिख दिया, ये है फ्लक्स परिवर्तन की दर। इस वाली इक्वेशन को आपने क्या किया, इस वाली इक्वेशन में पुट कर दिया। जब आप इसमें पुट करो, एक बार मैं इसको रब कर दूँ, शायद आप लोग क्या करते होगे कि बहुत सारा हचपच हो गया होगा। तो देखो अगर बात करें पहले वाले की, तो आपने क्या किया था, दो बनाए थे फ्रेंड्स, पहला, पहले ही ये वाली थी, आप इक्वेशन बनाते हुए चलिएगा फ्रेंड्स, इसको पहली बना लीजिएगा और इसको सेकंड बना लीजिएगा। अब जो इक्वेशन टू है उसका मान आप इक्वेशन वन में पुट कर दीजिएगा, ठीक है। आपने क्या किया, इक्वेशन वन का, वन का मान इक्वेशन टू में, सॉरी इक्वेशन टू का मान इक्वेशन वन में पुट कर दिया, तो इक्वेशन टू का मान ये है इतना, ठीक है, इंटू धारा में परिवर्तन तो एज इट इज़ रहा, ठीक है। तो जो आपका एक कांस्टेंट आता है वो एल आ गया, माइनस का चिन्ह का मतलब है कि वो उसका अपोज करा है जिसके द्वारा वह उत्पन्न हुआ है, और D I by D T हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए नीचे आपको बोला गया है कि माइनस चिन्ह ये बताता है कि विद्युत वाहक बल धारा परिवर्तन के विपरीत होता है। बिल्कुल सही बात है, अभी मैंने आपको बताया कि फ्रेंड जो आपका विद्युत वाहक बल है वो धारा परिवर्तित हो रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, और इसी को हमने बोल दिया स्वप्रेरकत्व गुणांक या स्वप्रेरण गुणांक या स्वप्रेरकत्व गुणांक, ठीक है, एल। इसका मात्रक क्या होगा, वेबर वर्तन प्रति एम्पियर, मतलब वेबर का मतलब वेबर हो गया फाई का, बर्तन का मतलब नंबर ऑफ टर्न्स हो गए, कितने कितने उसके राउंड किए गए, और आई क्या है आपका करंट हो गया, ठीक है। या फिर सिंपल वे में अगर कहें एन को अगर निगलेक्ट कर देते हो तो वेबर प्रति एम्पियर, ठीक है, ये क्या हो गया एल का मात्रक हो गया, ठीक है। अगर बात करें उपरोक्त सूत्र में आई बराबर एक रख दो, एन फाइव आई वन रख दो, तो जो आपका वन एल का मान है तो वो एक वेबर पर मीटर, वेबर प्रति एम्पियर आ जाएगा, या हेनरी, इसका मात्रक हेनरी भी होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये सेल्फ इंड्यूस ईएमएफ था। तो चलिए हम म्यूचुअल इंड्यूस ईएमएफ पर आ रहे हैं। अब म्यूचुअल इंड्यूस ईएमएफ क्या, क्या था, तो मैंने आपको बताया कि इस वाली वाइंडिंग में जो सेकेंडरी में आपने प्राइमरी में जब विद्युत धारा प्रवाहित कराई थी तो यहीं पर जो ईएमएफ बन रहा था या जो करंट यहाँ पर इंड्यूस हो रही थी, तो वो ईएमएफ और वो करंट आपकी सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ और सेल्फ इंड्यूस्ड करंट थी। अगर हम सेकेंडरी की बात करें, इसके माध्यम से दूसरी वाइंडिंग जो प्रेरित हो रही है तो उसको आपने बोल दिया म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो यही है आपका, इसमें देख लीजिए एक बार। अगर हम बात करें जब पास पास स्थित दो कुंडलियों में से किसी एक में प्रेरित धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो दूसरी कुंडली में एक धारा प्रवाहित होने लगती है। इस घटना को ही अन्योन्य प्रेरण कहते हैं।
अगर इस वाले पॉइंट से भी समझ लें फ्रेंड्स, तो यहाँ पर क्या किया आपने, इसमें विद्युत धारा बी एन का मतलब है इनपुट, ठीक है, वी इन का मतलब तो इनपुट अपने यहाँ पर प्रोवाइड करा। जब आप इनपुट दोगे तो यहाँ पर इस कॉइल में क्या हुआ, फ्लक्स बना, फ्लक्स सेटअप हो गया फाई। फ्लक्स क्या करेगा, इस वाले को जब लिंक करेगा तो यहाँ भी एक ईएमएफ इंड्यूस होना शुरू हो जाएगा। यहाँ मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, फिर मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, फिर यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस होगा, ईएमएफ के साथ साथ आपकी करंट इंड्यूस होना शुरू हो जाएगी। तो ये था आपका म्यूचुअल इंड्यूस ईएमएफ। जैसे यहाँ पर देख पा रहे हैं, इस घटना को ही अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। अन्योन्य प्रेरण वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की ही घटना पर आधारित है। बिल्कुल सही बात है। पूरी जो Electrical इंजीनियरिंग है वो पूरी की पूरी आपकी फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर ही एप्लीकेबल है। फ्रेंड्स मैं कुछ इंग्लिश में भी लेकर आया हूँ, जैसा मैंने आपको बता दिया, कुछ बच्चे इंग्लिश इंग्लिश करते हैं तो ये इंग्लिश वाले बच्चों के लिए है ये वाला, तो बच्चों लिख लीजिएगा इंग्लिश में आप, ठीक है। नेक्स्ट पर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका एक ही कॉन्सेप्ट बचा फ्रेंड्स, उसको भी देखते देखते हुए चलते हैं, एडी करंट, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर एडी करंट की बात करें, जब कोई चालक किसी परिवर्ती वेरिएबल चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उसके संपूर्ण आयतन में प्रेरित धाराएं उत्पन्न हो जाती हैं। ये धाराएं चालक की गति का विरोध करती हैं, इन्हें ही भंवर धाराएं कहते हैं। इनके कारण ऊर्जा का अनावश्यक ह्रास होता है, मतलब लॉसेस होता है, एनर्जी का लॉसेस होता है। किसके कारण? एडी करंट लॉसेस के कारण। तो एडी करंट के कारण अगर बात करूं मैं इसकी, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये बोल रहा है कि अगर आपका चुंबकीय क्षेत्र में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो रहा है तो क्या होगा, तो अगर आपका जो आयत कोई भी कुंडली है, मान लीजिए ये है आपकी एक कॉइल है और यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो रहा है, तो क्या होगा, यहाँ पर लीकेज करंट उत्पन्न हो जाएगा। तो जो लीकेज करंट होता है उसको भंवर धाराएं बोलते हैं। और ये भंवर धाराएं क्या करती हैं, इस पूरे मटेरियल को क्या करती हैं, जला देती हैं, ठीक है। तो इस कारण क्या होगा, यहाँ पर अनावश्यक जो ऊर्जा है उसका लॉसेस होना शुरू हो जाएगा, जो एनर्जी है उसका लॉसेस होना, वेस्टेज होना शुरू हो जाएगा, लॉसेस होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगर नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट है भंवर धाराओं को क्षीण करने के लिए ही ट्रांसफार्मर, मोटर आदि क्रोड लैमिनेटेड किए जाते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो आपके मोटर हैं, जो आपके ट्रांसफार्मर हैं, तो ट्रांसफार्मर की आपने देखा होगा जो ट्रांसफार्मर की कोर बनाई जाती है तो उस पर क्या होता है, बहुत सारे लैमिनेशन कर दिए जाते हैं। मतलब जो कोर होती है वो पतली पतली पत्तियों की बनाई जाती है। उसका रीज़न क्या है, उसका ये रीज़न है कि जो आपका भंवर धाराएं वो कम से कम उत्पन्न हो, क्योंकि जितनी ज़्यादा एरिया होगा भंवर धाराएं उतनी ज़्यादा उत्पन्न होंगी। तो एरिया को कम करने के लिए क्या करते हैं, लैमिनेटेड कोर के ऊपर जो कोर होती है, छोटी पतली सी पत्ती होती है, उसको ऊपर लैमिनेटेड करके उसको पंच किया जाता है। मतलब एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रखकर पंच कर दिया जाता है। आपने देखा होगा कि ट्रांसफार्मर जब जो छोटा वाला तो ट्रांसफार्मर खोला ही होगा कभी ना कभी आपने, तो उसमें देखा होगा जो उसकी शेप होती है, एक सेकेंड, वो कैसी होती है मैं अभी बता रहा हूँ आपको। तो उसकी जो इनर शेप होती है, कुछ इस तरह से होती है, कुछ सी शेप की होती हैं, कुछ आपकी ई शेप की भी होती हैं फ्रेंड्स कोर, और कुछ कोर आपकी एल शेप की भी होती हैं। तो ये बहुत सारी पत्तियां होती हैं, I think ऐसी आपने देखी होंगी। तो ये एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रखकर और लैमिनेटेड कर कर ही इस पर बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि आपका जो एरिया है वो कम हो जाए, जिससे भंवर धाराएँ कम हो जाएं, ठीक है, बनाई जाती है। इससे प्रतिरोध बढ़ जाता है व भंवर धाराओं का प्रभाव कम हो जाता है। साथ के साथ प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा और उसका जो एरिया है वो भी कम हो जाता है, ठीक है। जितना ज़्यादा एरिया कम कर दोगे उतनी कम वहाँ पर भंवर धारा उत्पन्न होंगी, जितना ज़्यादा एरिया बढ़ा दोगे उतनी ही ज़्यादा वहाँ पर आपकी जो भंवर धारा है वो उत्पन्न होना शुरू हो जाएंगी। अगर एक एग्जाम्पल की बात करें, यहाँ पर इसके अनुप्रयोग की बात करें तो अनुप्रयोग क्या है, विद्युत रेलगाड़ियों में जो आपकी इलेक्ट्रिक ट्रेन होती है उसके जो पहिए की धुरी होती है के साथ एक ड्रम लगा रहता है जो पहिए के साथ घूमता है। जब ब्रेक लगा लगाने होते हैं तो ड्रम पर एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र लगा दिया जाता है, जिससे ड्रम में भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती हैं और ड्रम पहिए को रोक देता है। फ्रेंड्स, जो इलेक्ट्रिक ट्रेन्स होती हैं उनके जो जो व्हील होते हैं, जो टायर पहिए होते हैं, तो उनके पहियों पर क्या होता है, उनकी पहियों की धुरी पर क्या करते हैं, एक ड्रम लगा होता है जिस जिस पर जिसका राउंडेबल सरफेस होता है। और क्या करते हैं, जब भी हमको ट्रेन को रोकना होता है तो हम क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर क्रिएट करते हैं। जब मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करते हैं तो यहाँ पर भंवर धाराएं उत्पन्न होना शुरू हो जाती हैं। जब भंवर धाराएं उत्पन्न होना शुरू करती हैं तुरंत क्या करती हैं, वहाँ पर जो ड्रम है उसको वो क्या करता है, पहिए को वहीं पर जाम कर देता है, तुरंत जाम हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ब्रेक लगाए जाते हैं। फ्रेंड्स, तो कैसा लगा आपको सेशन कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत की जा रही है आपके साथ, तो आप भी थोड़ा सा, आपका भी थोड़ा सा दायित्व बन रहा है कि आप भी हमारा सपोर्ट करिएगा और हमारे इस चैनल को शेयर करिएगा। हमारे चैनल पर देख लीजिए बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं। Civil Engineering के ये सब्जेक्ट हैं फ्रेंड्स, Mechanical Engineering के ये सब्जेक्ट हैं फ्रेंड्स, Electrical Engineering के ये वाले सब्जेक्ट हैं, यहाँ से देख लीजिए फ्रेंड्स ये, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपका कोई भी फ्रेंड्स किसी भी ब्रांच में हो तो आप उसके साथ इसको शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। इसके साथ हम और भी जो सब्जेक्ट हैं उसको कवर करेंगे, तो जैसी रिक्वायरमेंट आती है स्टूडेंट्स की, जैसे बच्चे कहते हैं, रिकमेंडेड करते हैं, उस हिसाब से हम नेक्स्ट सब्जेक्ट भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये सेशन आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you.